Hello friends, welcome back to my channel me and Mere tips. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Janmashtmi के लिए कुछ खास आइटम, जो कि Janmashtmi की झांकी में आपकी सजावट में चार चांद लगा देगा। ये भी आइटम जो मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, मेरे ज़्यादातर आइडिया आपको पसंद आते हैं। फ्रेंड्स, मैंने पिछले साल भी कई सारे आइडिया आपके साथ शेयर किए थे, वो सारे video पे आपने बहुत सारा प्यार दिया, उसके लिए दिल से thank you बोलती हूँ फ्रेंड्स। और आज का video भी बजट फ्रेंडली है, कम बजट में अच्छी से अच्छी चीज़ बनाने की मैं कोशिश करती हूँ ताकि मेरे व्यूअर्स को बहुत खुशी मिले कि, कि बजट फ्रेंडली अगर कोई चीज़ बनता है और मार्केट जैसा बनता है तो बहुत खुशी होती है फ्रेंड्स, क्योंकि हमें पैसा ही अगर खर्च करना है तो हम मार्केट से ही ना ख़रीद लाएँ, इसीलिए अगर बजट के अंदर बनता है कोई चीज़ तो ज़्यादा अच्छी लगती है। इसके लिए मैंने यहाँ देखिए एक डिब्बा लिया है, कार्डबोर्ड का, गत्ते का एक खाली डिब्बा लिया है। इस तरीके से आपको डिब्बा ले लेना है और इसके जो है उसका ऊपर का पार्ट मैंने कट कर लिया है और इसके पीछे का जो भी पार्ट है उसको देखिए मैं दो भाग में इस तरीके से डिवाइड कर रही हूँ और इसको इस तरीके से आपको कट कर लेना है। एक पार्ट को आपको रख लेना है क्योंकि ये अभी जब Janmashtmi की झांकी के लिए जो हम बना रहे हैं, हमें बना रही हूँ अभी फ़िलहाल के लिए झोपड़ी, Janmashtmi की झांकी के लिए मैं झोपड़ी बनाने जा रही हूँ फ्रेंड्स। और वो उसके साथ उसके लिए मैं इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसमें मैं भुट्टे के जो रेशे होते हैं उसका भी इस्तेमाल करूँगी और किस तरह इस्तेमाल करूँगी आप video में देखते जाइए। और सबसे पहले तो हमने इतना करके रख लिया है। उसके बाद में ये जो दूसरा पीस है उसकी जो पतली पतली स्ट्रिप इस टाइप से हम काट के अलग रख लेंगे कुछ इस तरह से देखिए। और फिर इसको बराबर में हम काट लेंगे इस तरीके से कट करके हमको अलग करके रख लेना है पहले से ही। ये देखिए कुछ इस तरह से। केवल फ्रेंड्स मैंने एक ही वो डिब्बा लिया था, उसी को ऊपर का जो एक पार्ट है उसको मैंने कट कर लिया है और उसी का देखो आगे का पार्ट जितना बचा है उसके ऊपर हम ये रेड कलर का कागज़ लगाएंगे। कभी कभी पेंट जो होता है करो तो उस तरीके से कलर नहीं खिल के आता है, इसीलिए आप इस टाइप से अगर कागज़ ले लें इस टाइप से रंगीन तो ये ज़्यादा सुंदर लगेगा। आपको ये सारी चीज़ें क्राफ्ट की शॉप में मिल जाएंगी फ्रेंड्स ईज़िली। और ये जो है आपको फेविकॉल से इस तरीके से पूरे में कवर कर लेना है कुछ इस तरह से देखिए, ऊपर से पूरा ऐसे आपको कवर कर देना है उसी पीस को। उसके बाद में जो है इसके ऊपर हम मार्कर की मदद से, और मार्कर से नहीं दिख रहा है तो आप एक पेन ले लीजिए, पेन से आप जो है इसको इस तरीके से सॉरी हम मैंने इससे पहले अभी हाइलाइटर यूज़ किया था, हाइलाइटर से नहीं पता चल रहा था क्योंकि रेड कलर का कागज़ है ना, इसीलिए मैंने इसके बाद देखिए पेन से मैं इसको ऐसे डट लगा रही हूँ, इस तरीके से निशान बना रही हूँ कि ये खिड़की के लिए। ये देखिए आगे की इस तरीके से आप स्केल की मदद से भी आप इसको बना सकती हैं। हाँ, और कुछ इस तरीके से आपका बना बना लेना है। और इसको बनाने के बाद में इसकी जो खिड़की और ये जो दरवाज़ा है इसको उसी रूप में काट लेना है और इसके पीसेस जो हैं इसको अलग कर लेना है। जितना हमने आपको दिखाया अभी उतने में ही इस तरीके से। और जो अभी हमने कटिंग करके रख लिया था, आपको अलग से जो दिखाया था स्ट्रिप लंबी लंबी, वो सारी स्ट्रिप इस तरीके से आपको इसके ऊपर ही पेस्ट कर देना है। ये देखिए इन सबको मैंने फेविकॉल से इसके ऊपर चिपका दिया है। इतना करने के बाद में ये थोड़ी देर हमको इसको पाँच मिनट के लिए सूखने के लिए छोड़ देना है। और उसके बाद में जो बची हुई स्ट्रिप है, ये देखिए लंबी लंबी, ये हमने जो अलग कटिंग करके रख लिया था, उनको जो है इसके अंदर से हम इसको लगाते जाएंगे खिड़कियाँ बनाने के लिए। खिड़कियाँ में जो जाली टाइप में होती हैं ये लंबी लंबी राड, उसी उसी को बनाने के लिए हम इसका इस्तेमाल करेंगे कुछ इस तरीके से देखिए। और मैं इसको कलर नहीं करने वाली हूँ क्योंकि ये जो है वुडन पैटर्न में झोपड़ी ज़्यादा अच्छी लगती है, इसमें कलरफुल ज़्यादा नहीं अच्छा लगेगा, इसीलिए मैं जो है इसके ऊपर कलर नहीं कर रही हूँ, थोड़ा सा रियल दिखाने के लिए। और इसके साइड साइड में हम जो है लेस से डेकोरेट करेंगे इसको। ये white golden colour, sorry silver colour का जो लेस है उससे इसके चारों तरफ इस तरह से लगा देंगे और इसको पूरे चारों तरफ इसको कवर कर लेना है आपको इसी लेस से इस तरह। इसी तरह फ्रेंड्स मैंने आपको बाउल से कान्हा जी के लिए झूला भी बनाना बताया है पिछली video में, इससे पिछली video में। और अगर आपने वो नहीं देखा हो तो वो भी Janmashtmi की झांकी के लिए ही मैंने बनाना बताया है फ्रेंड्स, और नहीं देखा हो तो आप देख लेना। और इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने उसका लिंक दे दिया है, आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, वो भी आपके लिए हेल्पफुल रहेगा वो video. और इसके बाद देखिए इस तरीके से आपको चारों तरफ ऐसे लगा लेना है डोर पे और इसके चारों तरफ। इस तरह लगाने के बाद कम से कम पाँच मिनट के लिए इसको पंखे में सूखने के लिए छोड़ दें ताकि ये अच्छी तरह से इसमें फिक्स हो जाए। ये देखिए हमारा ऊपर का झोपड़ी का जो पैटर्न है वो बनके रेडी हो गया है कुछ इस तरह से। अब हम जो है इसका मैंने जो अलग से पार्ट कट करके रख लिया था, आपको शुरुआत में ही दिखाया था फ्रेंड्स, उसको जो है हम इसके ऊपर भी अब कवर करेंगे। इसके ऊपर भी हम वही रेड कलर का कागज़ लेंगे और इसको अच्छी तरह से उसी के ऊपर पेस्ट कर देंगे।
ताकि जो है ऊपर का जो हमारे झोपड़ी के ऊपर का है बनाने के लिए भी इसी तरीके का इस, इसी कागज़ का हम इस्तेमाल करेंगे। कुछ इस तरह से देखिए, इसको भी हमें फेविकॉल से ही कवर कर लेना है अच्छी तरह से और इस तरह से इसको लगा लेना है, चारों तरफ फैला लेना है ताकि जो कागज़ होता है उसके ऊपर निशान ना आए। इस तरह से फैलाने से क्या होता है, बहुत अच्छी तरह से इसमें फिक्स हो जाता है। बिल्कुल ऐसा लगता है कि ये अलग से चिपकाया नहीं है हमने कागज़, ऐसा लगता है ये इसी का ही पार्ट है। ये देखिए कितनी सफाई से ये लग जाता है इस तरह से फैला देने से। और आप फेविकॉल का इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा क्योंकि ये बहुत अच्छी तरह से मजबूती से देखिए चिपक जाता है। ये देखिए हमारा ऊपर का ये जो है पार्ट भी बन के रेडी हो गया है। अब इसको जो है हम इस पर फिक्स करेंगे। इसको फिक्स करने के लिए इसको जो है थोड़ा सा हम जो है तिरछा फिक्स करेंगे, जैसे आ, आ, इस तरीके से हल्का सा, हाँ ऐसे गिरा के हल्का इस टाइप से, बिल्कुल सीधा नहीं, बहुत मामूली सा इस तरीके से। और उसके जो है फेविकॉल से इसको भी हम इसी में अटैच कर देंगे। फ्रेंड्स ये देखिए हमारा झोपड़ी का लुक आ रहा है धीरे धीरे और ऊपर का ये भी अभी चिपकाने के बाद ये इसमें फिक्स हो जाएगा। और इसको भी कम से कम पाँच मिनट सूखने के लिए छोड़ देना है ताकि ये अच्छी तरह से मजबूती से इसमें फिक्स हो जाए। उसके बाद में देखिए मैंने ये भुट्टा लिया है। भुट्टे के जो रेसे होते हैं, ये तीन से चार भुट्टे हैं, उन्हीं के मैंने रेसे निकाल लिए हैं। आजकल देखिए सीज़न है भुट्टा का, भुट्टा तो आपके घर में भी आता ही होगा, तो भुट्टे के ये जो रेसे हैं ये आप बिल्कुल भी ना फेंकें, इन्हीं रेसों से ही आप झोपड़ी बना सकती हैं, आपको अलग से कुछ खरीद के लाने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। ये देखिए ये मैंने रेसे जो है निकाल लिए हैं और इसी के ऊपर मैंने फेविकॉल लगा दिया है और उसके ऊपर से मैं इन रेसों को इस तरीके से फैला रही हूँ। इस तरह से आपको फैला देना है रेसों को ताकि इसका जो है रियल, बिल्कुल रियल लगे, झोपड़ी का ही पूरा लुक आ जाए। इस तरीके से आपको इसको फैला देना है इसके ऊपर। ये देखिए कुछ इस तरीके से आपको लगाते जाना है। हाँ, कम से कम आप, मैंने यहाँ जो है चार भुट्टे का रेशा इस्तेमाल किया है और इतने रेशे से आराम से आपको झोपड़ी बना सकती हैं। इतनी बड़ी अगर आपको झोपड़ी बनानी है तो, अगर इससे बड़ी बनानी है तो, तो आपको ज़्यादा रेशे की ज़रूरत होती होगा, क्योंकि इसमें जो है कवर करना होता है पूरा ऊपर का जो इसका पार्ट है इसको हमें पूरा कवर कर लेना होता है। कुछ इस तरह से देखिए, ये देखिए हमारी झोपड़ी बन के रेडी हो गई है। और उसके ऊपर मैंने ये छोटे-छोटे देखिए मैंने चिड़िया रखी हैं।
और इसके साथ में इसके साथ में थोड़ी बहुत सजाने के आइटम एक दो मैंने इसमें लगा दिया है। और दो चूड़िया के सेट को भी मैंने ऊपर इसका इस तरीके से यहाँ ऊपर फिक्स कर दिया है। ये हमारी झोपड़ी बनके तैयार हो गई है। I hope आज का video आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा फ्रेंड्स। अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा हो तो मेरे इस video को लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड्स में शेयर करिएगा। और मेरी आने वाली video को भी अगर आपको देखना है तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और, और बेल आइकन को ज़रूर ऑन करिएगा ताकि आपको मेरी आने वाली video की सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले नए video में, तब तक के लिए बाय।